नमस्कार। साथियों 2023 में धान की फसल ने कुछ खट्टी मीठी यादें दी, ठीक है। बहुत सारे किसान साथी बहुत ज़बरदस्त रहे, कुछ किसान साथियों ने मीडियम अपनी खेती करी, कुछ किसान साथी थोड़ा लोअर रहे। उसमें एक कंक्लूजन निकल के आया कि जो सबसे अच्छी खेती जिन्होंने करी उनके पीछे क्या कारण था और जिनकी खेती ज़्यादा लोअर रही उसके पीछे क्या कारण था। सबसे मुख्य कारण एक तो ये समझ आया कि उनकी वैरायटी का सिलेक्शन, जिन किसान साथियों ने खासकर पंद्रह जीरो नौ धान या कम समय वाली अवधि की किस्मों का चुनाव किया उनको रिजल्ट ज़्यादा अच्छे देखने को मिले। और दूसरा, जो नई वैरायटियां हैं उनकी तरफ जिन किसान साथियों का रुझान रहा है उन्हें ज़्यादा रोग झेलने को मिले हैं, इसमें कोई दो राय नहीं रही है। और बाकी आप भी अपना कंक्लूजन दे सकते हैं, आप फीडबैक ज़रूर दें, ठीक है। साथियों, अगर बात करूं यहाँ पर कि सरसों की खल जिन किसान भाइयों ने 15 से 20 किलोग्राम प्रति एकड़ चाहे रोपाई में डाली चाहे वो घोल बनाने में डाली, उनको अच्छे रिजल्ट देखने को मिले, उनकी फसल में ग्रोथ अच्छी रही। अगला पॉइंट यहाँ पर जो देखने को मिला, हरा कसिस। जिन किसान साथियों ने हरा कसिस या फेरस सल्फेट का दो बार उपयोग किया अपनी धान की फसल में, उनको अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। साथियों, नीला थोथा प्लस फिटकरी, जिन किसान साथियों ने लिमिटेड मात्रा में सीमित दायरे में रहकर इन डोज का उपयोग किया है, मतलब कम मात्रा में उपयोग किया है, उनको अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। साथियों, अगर बात करें ह्यूमिक एसिड की, तो दो बार जिन किसान भाइयों ने ह्यूमिक एसिड का उपयोग किया है उनकी खेती अच्छी रही। साथियों, अगर बात करें चूना की, तो जिन भी किसान साथियों ने चूना का उपयोग दो बार किया है अपनी खेती में, उनको भी बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। और इसके साथ अगर बात करूं मैं दूसरी डोज की, तो साथियों दूसरे नंबर पर जिन किसान साथियों ने इन दवाओं का उपयोग किया उनको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। इसमें यूरिया 35 किलोग्राम रहा, उसके साथ में आपका सागरिका 10 किलोग्राम और ह्यूमिक एसिड 1 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब की डोज जिन किसान साथियों ने लगाई है उनको अच्छे रिजल्ट मिले हैं। साथियों, अगर बात करें आदर्श डोज की, एक ऐसी डोज जिसको कि धान की पूरी वनस्पतिक अवस्था में किसी भी समय यूज किया गया, आपको अच्छे रिजल्ट दिए, उस डोज में 6 किलोग्राम फेरस सल्फेट यानी हरा कसिस था, 6 किलोग्राम चूना था प्रति एकड़ के हिसाब से, उसके साथ ह्यूमिक एसिड 1 किलोग्राम और यूरिया 35 किलोग्राम रहा। ये एक ऐसी डोज थी जिसमें कि पौधे की ग्रोथ रुकने के बावजूद पौधे की ग्रोथ को एक्टिव किया है। जैसे ही सूड़ी लगने के बाद में पौधों का विकास रुक गया, फिर भी उनमें फुटाव निकालने का काम इस डोज ने किया है। पौधे में अगर किसी भी टाइप से वनस्पतिक अवस्था में किसी भी टाइप की समस्या देखने को मिली है तो उसकी ग्रोथ को एक्टिवेट करने का काम इस डोज ने किया है। जिन खेतों में कोई रोग नहीं था और उन खेतों में दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर ये डोज अगर यूज करी गई है 21 से 24 दिन के या 25 दिन के आसपास, तो उन किसान भाइयों के बहुत अच्छे रिजल्ट आए हैं।
साथियों, अगर बात करूँ मैं आदर्श स्प्रे की, तो देखिए आदर्श स्प्रे जिन खेतों में फंगस की वजह से उनके पौधों की जड़ों का विकास रुका या ब्लाइट की वजह से पौधे के तने का विकास नहीं हुआ या पत्तियों की ग्रोथ कम थी या जो पुरानी पत्तियाँ थीं उनमें फंगस ज़्यादा थी और जो गोब की पत्तियाँ थीं वो कम विकास कर रही थीं, ऐसी अवस्था में बहुत सारे किसान भाइयों को या पत्तियों में पीलापन की समस्या थी, तो ऐसी अवस्था में जिन किसान साथियों ने इस स्प्रे का यूज़ किया है उन्हें बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं। इस स्प्रे में कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 250 ग्राम था और उसके साथ में यूरिया 600 ग्राम और ह्यूमिक एसिड 600 ग्राम रहा। साथियों, अगर बात करूँ यहाँ पर कि 15 से 20 दिन पर जिन किसान साथियों ने फिप्रोनिल का सहारा लिया, फिप्रोनिल लिक्विड फॉर्म में 15 से 20 दिन पर डालने वाले किसान भाइयों को अपने खेतों में बकानी की समस्या ज़्यादा फेस करने को नहीं मिली है। जिन खेतों में बकानी आ चुकी थी उनमें भी 15 से 20 दिन पर अगर स्प्रे हुआ है तो आगे बकानी नहीं बढ़ी है। दूसरा, उन किसान भाइयों को दीमक की समस्या से जूझना नहीं पड़ा है जिन किसान भाइयों ने 15 से 20 दिन के समय पर स्प्रे का सहारा लिया फिप्रोनिल का, ठीक है। दूसरा पॉइंट कि अच्छे फुटाव के लिए चूना प्लस सल्फर एक आदर्श प्रोडक्ट रहे। चूना प्लस सल्फर, इन दोनों को जिन किसान साथियों ने यूज किया उनके खेतों में अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। साथियों, अगर बात करूँ मैं कि लंबे समय के कीटनाशक में किन्हीं किसान भाइयों ने जिन्होंने कोराजन का यूज़ किया और ओरिजिनल कोराजन उनके खेत में लगी, उन किसान भाइयों को सूढ़ी की समस्या से ज़्यादा जूझना नहीं पड़ा है। उन्होंने कोराजन ने सूढ़ी को नियंत्रित किया है। एक पॉइंट जो सबसे अच्छा रहा है उसमें फंगिसाइड की मैं बात कर लेता हूं कि जिन किसान साथियों ने गोब में आते समय बालियों बालियां गोब में आते समय अगर किसी फंगिसाइड का यूज़ किया है तो ज़्यादातर उन्हें काली बालियां या सफ़ेद दानों का आ, कोई समस्या ज़्यादा फेस करने को नहीं मिली है। उन्हें अपने खेतों में लगभग रोग मुक्त धान की पैदावार देखने को मिली है। साथियों, जिन किसान साथियों ने जीरो जीरो पचास के साथ में 100 ग्राम बोरोन का यूज़ किया, उनके धान में चमक की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। साथियों, सबसे ज़्यादा जो समस्या फेस करने को मिली है वो उन किसान साथियों को कि जिन्होंने पहले 30 दिन के अंदर कुछ लापरवाहियाँ करी हैं और जिन किसान साथियों ने पहले 30 दिन के अंदर लापरवाही नहीं करी है उन किसान साथियों को ज़्यादा समस्याएँ झेलने नहीं पड़ी हैं। और जिन किसान साथियों ने पहले 30 दिन के अंदर तीन डोज लगाई हैं अपने खेतों में, उनकी खेती ज़्यादा अच्छी रही है। और जिन किसान साथियों ने पहले 30 दिन के अंदर भरपूर मात्रा में खाद या जो भी पोषक तत्व हैं वो नहीं दिए हैं पौधे को, उनको ज़्यादा समस्याएँ फेस करने को मिली हैं।
जिन किसान साथियों ने 30 दिन से लेकर 50 दिन के बीच में एक लंबी अवधि का कीटनाशक यूज़ किया है, उनको ज़्यादा समस्याएँ झेलनी नहीं पड़ी हैं। साथियों ने 50 दिन से लेकर गोभ में बालियाँ आने तक एक फंगिसाइड यूज़ कर लिया है, उनको ज़्यादा समस्याएँ झेलनी नहीं पड़ी हैं। तो साथियों, ये एक कंक्लूजन ओवरऑल रहा और इन दवाओं का उपयोग आप अपनी अगली फसलों में भी, सभी फसलों में कर सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये सिर्फ धान की डोज है, ठीक है। इन्हें आप गेहूं में यूज़ कर सकते हैं, गन्ने में यूज़ करें या दूसरी किन्हीं भी फसलों में यूज़ करें। किसी के भी बहकावे में आकर इन दवाओं को बदलें नहीं, इन्हीं दवाओं का सेम यूज़ करके आप अच्छे रिजल्ट अगली फसलों में भी ले सकते हैं, अपनी फसल की लागत कम कर सकते हैं। और हाँ, एक पॉइंट और मैं बताना चाह रहा हूँ, बहुत सारी वीडियोस में आपने देखा होगा कि इनको हम लिक्विड बना के यूज़ कर सकते हैं अपनी फसलों में पानी के साथ में, ठीक है। ड्रम बनाइए, उनमें टोंटी लगा लो और इन्हीं डोज को लिक्विड बना के पानी के साथ में देना शुरू करो। इससे हमारी लागत वाकई में बहुत कम होगी और इससे बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। साथियों, आशा करता हूँ आपको जानकारी ठीक लगी होगी। और हाँ, अपने कंक्लूजन देना ना भूलें कि ये दवाएं लगाने के बाद आपके खेतों में रिजल्ट कैसे रहे हैं, ठीक है। और अगर चैनल पर नए आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इन्हीं आपके फीडबैक के आधार पर इनके नोट्स तैयार होंगे और वो आप सभी को मिल जाएंगे कि आप इस इस समय पर ये ये दवाएं लगा लें, इससे आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। साथियों, अगर समय बदलता है या किसी भी टाइप का कोई भी बदलाव आता है तो उसमें हम थोड़ा बहुत चेंज करके अपनी फसल को अच्छा कर सकते हैं, उसमें हमें बहुत ज़्यादा बदलाव करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस चीज़ का लाभ उठाएं और इस, इसमें सहयोग करें, पार्टिसिपेट करें कि हम अपने कंक्लूजन ज़रूर दें, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी ठीक लगी होगी। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट में ज़रूर पूछना, ठीक है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।